नमस्कार, VKB News के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। महाराष्ट्र में हनुमान चालीसा के पाठ पर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। एक तरफ नवनीत राणा का मामला अभी संभला ही नहीं कि मनसे प्रमुख राज ठाकरे की मुश्किलें बढ़ गई हैं। पुलिस ने उन्हें नोटिस थमाया है तो शिवसेना ने बाला साहब का जिक्र करते हुए मोदी के अभय दान को सामने रखा है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने मस्जिदों में लाउडस्पीकर बैन न करने पर इसे बाबरी विध्वंस से जोड़ दिया है। इसी बीच देश में पिछले कुछ दिनों से कोरोना संक्रमण की रफ्तार एक बार फिर से डराने लगी है। तो उधर नासिक से लगभग 90 किलोमीटर दूर सुरगना तालुका दाम्पत्य जीवन के लिए अभिशाप बनता जा रहा है। दरअसल इस इलाके में पानी की भारी किल्लत है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। महाराष्ट्र में हनुमान चालीसा के पाठ पर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। अभी नवनीत राणा का मामला संभला ही नहीं कि मनसे प्रमुख राज ठाकरे की मुश्किलें बढ़ गई है। पुलिस ने उन्हें नोटिस थमाया है। पुलिस ने उन्हें रैली के नियम तोड़ने पर यह नोटिस दिया है। उनके साथ साथ एमएनएस कार्यकर्ताओं को भी पुलिस ने नोटिस दिया है। पुलिस ने धारा एक सौ उनचास के तहत ये नोटिस भेजा है। कहा जा रहा है कि आपराधिक रिकॉर्ड वाले एमएनएस कार्यकर्ताओं को पुलिस हिरासत में ले सकती है। बता दें कि अभी कल ही औरंगाबाद में राज ठाकरे ने बड़ी हुंकार भरी है। उन्होंने तीन मई तक सभी मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटाने का समय दिया था, लेकिन ईद को देखते हुए कहा कि हम त्योहार में खलल नहीं डालना चाहते, इसलिए इस डेडलाइन को एक दिन के लिए बढ़ा रहे हैं। अब चार मई को किसी मस्जिद पर हमें लाउडस्पीकर दिखा तो हम दोगुनी आवाज में उसी मस्जिद के सामने हनुमान चालीसा बजाएंगे। अगर तब तक लाउडस्पीकर नहीं हटाए गए तो मैं आपको महाराष्ट्र की ताकत दिखाऊंगा और हम इसके लिए जिम्मेदार नहीं होंगे। मैं दोहरा रहा हूँ कि ये धार्मिक विषय नहीं है, बल्कि एक सामाजिक मुद्दा है, लेकिन अगर आप इसे एक धार्मिक मुद्दा बनाते हैं तो हम उसी तरह से जवाब देंगे। राज ठाकरे ने कहा कि हमारे महाराष्ट्र में दंगा भड़काने की कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन लाउडस्पीकर का विवाद हर किसी के सार्वजनिक जीवन से जुड़ा हुआ है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने दावा किया है कि उनके दिवंगत पिता और शिवसेना के संस्थापक बाल ठाकरे ने उस समय नरेंद्र मोदी का समर्थन किया था जब 2002 के गोधरा दंगों के बाद उन्हें गुजरात के मुख्यमंत्री पद से हटाने की मांग उठी थी। उद्धव ठाकरे ने कहा कि मोदी को गुजरात के मुख्यमंत्री पद से हटाने की मांग उस समय उठी थी जब बीजेपी के दिग्गज नेता अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे। उस दौरान बीजेपी नेता लालकृष्ण आडवाणी एक रैली में भाग लेने के लिए मुंबई आए थे और बाल ठाकरे के साथ इस मांग पर चर्चा की थी। उन्होंने कहा कि हम रैली के बाद बातचीत कर रहे थे, तभी आडवाणी ने कहा तभी आडवाणी ने कहा कि बाला साहेब के साथ कुछ चर्चा करना चाहते। फिर मैं और दिवंगत बीजेपी नेता प्रमोद महाजन चले गए। बाद में आडवाणी ने मोदी के बारे में बात की और बाला साहब से पूछा कि वो मोदी को हटाने की मांग के बारे में क्या सोचते हैं। मोदी को तब प्रधानमंत्री पद का चेहरा नहीं बनाया गया था। बाला साहब ने तब आडवाणी से कहा कि मोदी को छुआ नहीं जाना चाहिए, अगर मोदी को हटा दिया गया तो बीजेपी गुजरात हार जाएगी और इसकी वजह से हिंदुत्व को नुकसान होगा।
उन्होंने कहा कि एक व्यक्ति के रूप में प्रधानमंत्री मोदी का सम्मान करते हैं। बता दें कि महाराष्ट्र में साल 2019 के विधानसभा चुनाव तक बीजेपी और शिवसेना का साथ रहा, लेकिन 2019 में विधानसभा के नतीजे घोषित होने के बाद शिवसेना ने एनसीपी और कांग्रेस के साथ गठबंधन करके राज्य में सरकार बना ली, जबकि बीजेपी और शिवसेना ने विधानसभा चुनाव गठबंधन करके लड़ा था। समझा जाता है कि शिवसेना की ये नरमी राज ठाकरे की गर्मी के कारण सामने आई है। महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर विवाद को लेकर राजनीतिक गलियारों में बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रही है। पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने अब मस्जिदों में लाउडस्पीकर बैन न करने पर इसे बाबरी विध्वंस से जोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि हमसे पूछा जा रहा है कि बाबरी मस्जिद जब गिरी थी तो ये कौन से बिल में थे। मैं बताता हूँ, वो ढांचा गिराने के लिए मैं वहीं था, लाठी खाई, जेल गया। शिवसेना पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि राम पैदा हुए थे क्या? पूछने वाले के साथ आज वे लोग बैठे हैं। महाराष्ट्र दिवस पर सोमैया मैदान पर उन्होंने बीएमसी से लेकर राज्य सरकार में भ्रष्टाचार की पोल खोली। फडणवीस ने कानून व्यवस्था पर सवाल उठाया और कहा कि आज मीडिया पर हमले हो रहे हैं, कोई विरोध में बोले तो उस पर भी हमले हो रहे हैं। किरीट सोमैया बोले तो उन पर हमला हुआ। महाराष्ट्र में लोड शेडिंग हो रही है, राज्य लगातार खराब हालत में जा रहा है। प्रदेश की सरकार सिर्फ अपनी कुर्सी बचाना चाहती है, मगर जनता भी देख रही है। औरंगाबाद की सभा के लिए मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने पुणे में 150 पंडितों का आशीर्वाद लिया था। धारा 144 के बीच राज ठाकरे ने सभा की, जिसमें बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए। इस सभा में राज ने एनसीपी प्रमुख शरद पवार पर वार करते हुए कहा कि पवार अपने भाषणों में छत्रपति शिवाजी महाराज का एक भी शब्द नहीं बोलते। कुछ दिन पहले मैंने कहा था कि पवार ईश्वर को नहीं मानते, तो अगले ही दिन उनकी पूजा की तस्वीरें सामने आई। जातिवाद की अदृश्य लड़ाई उन्होंने तेज की और आज लोग खेमे में बढ़ गए हैं। ये जनता में फूट डालो और राज करो की नीति है। देश में पिछले कुछ दिनों से कोरोना संक्रमण की रफ्तार एक बार फिर से डराने लगी है। देश में जब संक्रमण लगातार तीन महीनों तक कम होने लगा था तो कई राज्यों ने कोविड से संबंधित पाबंदियों को हटा दिया था। यहाँ तक कि कई राज्यों ने मास्क की अनिवार्यता को खत्म कर दिया था। महाराष्ट्र में भी मास्क की अनिवार्यता खत्म हो गई थी, लेकिन अब महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे का कहना है कि यदि कोविड 19 के नए मामलों में वृद्धि होती है तो अनिवार्य रूप से मास्क पहनने के नियम को फिर से लागू किया जा सकता है। वे औरंगाबाद में संवाददाताओं से बात कर रहे थे। इसी बीच महाराष्ट्र में बीते 24 घंटे के दौरान कोविड 19 के 155 नए मामले सामने आए हैं। उन्होंने कहा कि देश के कुछ क्षेत्रों में संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं, जो चिंताजनक है। इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की और उन्हें सतर्क रहने के लिए कहा। फिलहाल महाराष्ट्र में प्रतिबंधों की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन यदि मामले बढ़े तो हमें प्रतिबंध लगाने होंगे और मास्क पहनना अनिवार्य करना पड़ेगा। राज्य सरकार ने स्थिति पर कड़ी नजर रखने का फैसला किया है। हमें 12 से 14 और 15 से 17 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों और किशोरों के कोविड 19 टीकाकरण पर ध्यान देने की आवश्यकता है। इसमें कुछ चुनौतियां हैं क्योंकि स्कूल अभी बंद है। यदि केंद्र सरकार द्वारा 6 से 12 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों के लिए कोई प्रोटोकॉल जारी किया जाता है तो हम उसे तेजी से लागू करेंगे। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि हालांकि कोविड 19 टीकाकरण अनिवार्य नहीं है, लेकिन हमें लोगों को टीका लगवाने के फायदे दिखाने होंगे और उन्हें टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित करना होगा।
नासिक से लगभग 90 किलोमीटर दूर सुरगना तालुका दाम्पत्य जीवन के लिए अभिशाप बनता जा रहा है। दरअसल इस इलाके में पानी की भारी किल्लत है। महिलाओं को कई किलोमीटर चढ़ाई करके सूखे स्रोतों से बहुत ही कठिनाइयों में पानी लाना पड़ता है। नई दुल्हनें पानी की भीषण किल्लत से इतनी परेशान हैं कि वे गांव में ही नहीं रहना चाहती और मायके लौट जाना चाहती हैं। हाल ही में दांडीची बारी नामक गांव में एक परिवार के साथ कुछ ऐसा ही हुआ। शादी के दूसरे दिन नई दुल्हन पानी लाने के लिए पहाड़ी तक अन्य महिलाओं का पीछा करते पहुंची, लेकिन जब उसे एहसास हुआ कि ये कितना मुश्किल है तो वो वही मटका छोड़कर मायके चले गई। बताया जा रहा है कि हर गर्मी में मार्च से जून तक एक पहाड़ी के तल पर लगभग सूखी धारा से पानी लाने के लिए डेढ़ किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है। पथरीले इलाके में चलकर पानी के स्रोत तक पहुंचने तक का ही संघर्ष खत्म नहीं होता। चट्टान की गुहा में पानी भरने के लिए उन्हें घंटों तक इंतजार करना पड़ता है। नंबर आने पे वे अंदर जाती है और फिर एक कटोरे से पानी निकाल कर अपना बर्तन भरती है। जब खोखले का सारा पानी निकाल लिया जाता है तो महिला इसके फिर से भरने का इंतजार करती है। महिलाओं के पास दो दो बर्तन होते हैं, वे इसे अपने सर पर रखकर गांव की तरफ लौटती है। महिलाएं साथ में अलाव या टॉर्च लेकर भी चलती है, जिससे जंगली जानवरों से उनकी सुरक्षा हो। स्थिति इतनी गंभीर है कि कोई परिवार अपनी बेटियों की शादी यहाँ के लड़कों से नहीं करना चाहता। जैसे ही पता चलता है कि दूल्हे का गांव दांडी चिबारी है, लोग शादी की चर्चा ही बंद कर देते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि किसी भी व्यक्ति को जबरदस्ती टीका नहीं लगाया जा सकता और न ही टीका लगवाने के लिए दबाव डाला जा सकता है। तो भीषण गर्मी से लोगों के पसीने छुड़ा देने वाला मौसम बदलने वाला है। अगले कुछ दिनों तक बंगाल की खाड़ी से आने वाली नम हवाएं उत्तर भारत को राहत पहुंचाएगी। वहीं स्पाइस जेट की मुंबई दुर्गापुर उड़ान को हवाई अड्डे पर उतरते समय गंभीर वायुमंडलीय विक्षोभ का सामना करना पड़ा, जिस दौरान उसमें सवार कम से कम 12 यात्री घायल हो गए। इसी बीच कांग्रेस से डील बिगड़ने के बाद राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर अब सक्रिय राजनीति में आने वाले हैं। इसको लेकर उन्होंने ट्वीट कर संकेत दिया है। तो उधर कवि कुमार विश्वास को पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। हाईकोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि किसी भी व्यक्ति को जबरदस्ती टीका नहीं लगाया जा सकता और न ही टीका लगवाने के लिए दबाव डाला जा सकता है। कुछ राज्यों और संगठनों ने टीका न लगवाने वाले लोगों के पब्लिक प्लेस पर आने पर पाबंदियां लगाई है। ये पाबंदियां ठीक नहीं है और मौजूदा स्थिति में इन्हें वापस लिया जाना चाहिए। कोरोना टीका लगवाने की अनिवार्यता वाले कुछ फैसलों के खिलाफ दायर याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि केंद्र सरकार की वैक्सीनेशन की पॉलिसी गलत या मनमानी नहीं है। देश में जिस तरह से कोरोना वायरस का खतरा पैदा हुआ था, उस स्थिति में वैक्सीनेशन की पॉलिसी ठीक थी। कोर्ट के समक्ष जो तथ्य रखे गए हैं उससे पता चलता है कि ज्यादातर एक्सपर्ट्स मानते हैं कि वैक्सीनेशन के चलते कोरोना के खतरे को रोका जा सकता है, मृत्यु दर कम की जा सकती है और नए वेरिएंट्स को उभरने से भी रोका जा सकता है। ऐसी स्थिति में अदालत केंद्र सरकार की मौजूदा वैक्सीनेशन पॉलिसी को लेकर सहमत है और वो मनमानी नहीं लगाती है।
इसके साथ ही शीर्ष अदालत ने कहा है कि सरकार को लोगों को ये बताना चाहिए कि टीका लगवाने के बाद क्या गलत लक्षण दिख सकते हैं और इससे क्या नुकसान होने की शंकाएं हैं। केंद्र सरकार या फिर राज्यों की ओर से ऐसा कोई डेटा नहीं रखा गया है कि टीका न लगवाने वाले लोगों से कैसे संक्रमण बढ़ सकता है। ऐसी स्थिति में टीका न लगवाने वाले लोगों के निकलने पर पाबंदियां फिलहाल ठीक नहीं लगती है। भीषण गर्मी से लोगों के पसीने छुड़ा देने वाला मौसम बदलने वाला है। अगले कुछ दिनों तक बंगाल की खाड़ी से आने वाली नम हवाएं उत्तर भारत को राहत पहुंचाएगी। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली, यूपी, पंजाब और हरियाणा में अगले तीन दिनों तक आंधी चलने के आसार है। कहीं कहीं गरज के साथ छींटे भी पड़ेंगे। कुछ इलाकों में अचानक तेज हवाएं चल सकती है, जिसकी रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे तक मुमकिन है। कुछ इसी तरह का मौसम देश के बाकी उत्तर पश्चिमी इलाकों में भी दिख सकता है। इससे कुछ दिनों के लिए गंगा के मैदानी इलाकों में लू से छुटकारा मिलेगा। मौसम में इस बदलाव की वजह से उत्तर पश्चिमी इलाकों में अगले दो दिनों में अधिकतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री तक की गिरावट आ सकती है। मध्य व पूर्वी भारत के अलावा गुजरात, महाराष्ट्र में पारा दो से तीन डिग्री नीचे आ सकता है। मौसम विभाग का कहना है कि बंगाल की खाड़ी और पूर्वोत्तर से आने वाली हवाओं की वजह से अगले पाँच दिनों तक बिहार, झारखंड, बंगाल और ओडिशा में तेज आंधी आ सकती है और गरज के साथ छींटे भी पड़ सकते हैं। पश्चिमी विक्षोभ की वजह से हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर में ओले भी गिर सकते हैं। तेज आंधी की भी संभावना है। बंगाल की खाड़ी से आ रही हवाओं की वजह से पूर्वोत्तर भारत और उप हिमालयी बंगाल, सिक्किम में अगले पाँच दिनों तक गरज के साथ तेज आंधी के आसार है। एक ट्रफ रेखा पश्चिमी उत्तर प्रदेश से होते हुए दक्षिण बिहार और उत्तरी झारखंड होते हुए पश्चिम बंगाल तक जा रही है। यह मौसम पैरामीटर गंगा के मैदानी इलाकों में प्री मानसून गतिविधियों को शुरू करने में सहायक हो सकते हैं। स्पाइस जेट की मुंबई दुर्गापुर उड़ान को हवाई अड्डे पर उतरते समय गंभीर वायुमंडलीय विक्षोभ का सामना करना पड़ा, जिस दौरान उसमें सवार कम से कम बारह यात्री घायल हो गए हैं। सूत्रों ने बताया कि घायल यात्रियों को अस्पताल में भर्ती किया गया है। स्पाइस जेट के प्रवक्ता ने कहा कि एक मई को स्पाइस जेट का बोइंग बी सेवन थर्टी सेवन विमान मुंबई से दुर्गापुर की उड़ान एस जी नाइन फोर्टी फाइव संचालित करने के दौरान हवाई अड्डे पर उतर रहा था। तभी उस समय गंभीर वायुमंडलीय विक्षोभ का सामना करना पड़ा, जिसके चलते दुर्भाग्यवश कुछ यात्रियों को चोटें आई हैं। घटना के दौरान कई यात्री बुरी तरह से घबरा भी गए। सीटों के ऊपर रखा सामान नीचे गिरने से हालत और भी गंभीर बन गए। हालांकि पायलटों की सूझबूझ से यात्रियों से भरे विमान को ठीक प्रकार से तूफान से बाहर निकाल लिया गया। दरअसल बंगाल की खाड़ी में कम दबाव के क्षेत्र के चलते इस इलाके में मौसम के तेवर में बदलाव देखा जा रहा है। अगले कुछ दिनों में बंगाल की खाड़ी और पूर्वोत्तर से आने वाली हवाओं की वजह से बिहार, झारखंड, बंगाल और ओडिशा में तेज आंधी के अनुमान भी जताए जा रहे हैं। इसी का नतीजा ये वायुमंडलीय विक्षोभ भी था। प्रवक्ता ने बताया कि विमान के दुर्गापुर में उतरने पर तत्काल चिकित्सा सहायता उपलब्ध कराई गई। उन्होंने कहा कि स्पाइस जेट इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना पर खेद व्यक्त करता है और वो घायलों को हर संभव चिकित्सा सहायता उपलब्ध करा रहा है।
कांग्रेस से डील बिगड़ने के बाद राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर अब सक्रिय राजनीति में आने वाले हैं। इसको लेकर उन्होंने ट्वीट कर संकेत दिया है। उन्होंने जानकारी दी है कि वे बिहार का दौरा करेंगे। प्रशांत किशोर ने यह ऐलान किया है कि वे जन सुराज के जरिए राज्य के युवाओं और गैर राजनीतिक लोगों से मुलाकात करेंगे और नई राजनीतिक व्यवस्था तैयार करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने लिखा है कि जनता के बीच जाने का वक्त आ गया है। कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि पीके जल्द ही अपनी पार्टी लॉन्च करने वाले हैं। खबर के मुताबिक प्रशांत किशोर जल्द ही अपने पॉलिटिकल प्लान की पूरी रूपरेखा का खुलासा कर सकते हैं। प्रशांत किशोर बीजेपी, जेडीयू और कांग्रेस के लिए पहले काम कर चुके हैं। पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव में पीके ने ममता बनर्जी की पार्टी के लिए काम किया था। इस चुनाव में तृणमूल कांग्रेस को जीत मिली थी। प्रशांत किशोर बिहार में पहले भी जेडीयू के साथ काम कर चुके हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पीके को कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी दिया था, लेकिन बाद में पीके के बयानों से जेडीयू से उनकी दूरी बढ़ती गई और प्रशांत किशोर को जेडीयू से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। प्रशांत किशोर का जन्म 1977 में बिहार के बक्सर में हुआ था। पीके के पिता सरकारी चिकित्सक थे, जबकि उनकी मां यूपी के बलिया की रहने वाली है। पीके की पत्नी का नाम जाह्नवी दास है, जो गुवाहाटी की रहने वाली है और पेशे से डॉक्टर है। प्रशांत किशोर का नाम 2014 में राजनीतिक गलियारे में तेजी से उभरा। वर्ष 2014 में बीजेपी के लिए चुनावी रणनीति बनाने में पीके का भी अहम योगदान माना जाता है। कवि कुमार विश्वास को पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। हाईकोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। फिलहाल कुमार को यह अंतरिम राहत दी गई है। अब उनकी केस खारिज करने की याचिका पर सुनवाई जारी रहेगी। इस मामले में पूरा आदेश आना बाकी है। कुमार के खिलाफ रोपड़ में केस दर्ज हुआ है। कुमार पर आरोप है कि उन्होंने केजरीवाल के खालिस्तान से संबंध के गलत आरोप लगाए हैं। हाईकोर्ट के इस फैसले से आम आदमी पार्टी और पंजाब में सीएम भगवंत मान की अगुवाई वाली आप सरकार को बड़ा झटका लगा है। पंजाब पुलिस ने रोपड़ के थाना सदर में कुमार पर केस दर्ज किया। इसके बाद कुमार को समन तामील करवाने पुलिस उनके गाजियाबाद स्थित घर पहुंची। उनकी तस्वीरें खुद कुमार विश्वास ने ट्वीट की। उन्होंने सीएम भगवंत मान को आगाह भी किया कि वो जिसके कहने पर ये सब कर रहे हैं वो मान और पंजाब को धोखा देगा। इस मामले में रोपड़ में पुलिस ने केस दर्ज किया है। शिकायत करने वाले ने बताया कि आप समर्थकों के साथ गांव में लोगों की शिकायतें निपटाने के लिए घूम रहा था। इस दौरान कुछ नकाबपोश व्यक्तियों ने उन्हें रोककर खालिस्तानी कहा। ये सब कुछ तब शुरू हुआ जब कुमार विश्वास ने अपने संयोजक अरविंद केजरीवाल के अलगाववादियों के साथ संबंध होने का आरोप लगाया। इसी मामले में कांग्रेस नेता अलका लांबा पर भी केस दर्ज हुआ है। उन पर आरोप है कि उन्होंने भी इंटरव्यू और सोशल मीडिया के जरिए केजरीवाल के संबंध में गलत आरोप लगाए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जर्मनी की राजधानी बर्लिन पहुंचे और वहां पर रह रहे भारतीय लोगों से मुलाकात की। तो राफेल नडाल और नोवाक जोकोविच ने यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के कारण इस साल के विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट में रूस और बेलारूस के खिलाड़ियों को खेलने से रोकने के फैसले की आलोचना की है। वहीं अब दावा किया जा रहा है कि यूक्रेन युद्ध में पुतिन के टॉप कमांडर घायल हो गए हैं और उन्हें जंग के मैदान से बाहर लाया जा सकता है।
इस बीच चीन की राजधानी बीजिंग में अब कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट ने कहर मचाना शुरू कर दिया है, तो उधर लैटिन अमेरिकी देश अर्जेंटीना में दुनिया के सबसे बड़े रैप्टर डायनासोर का अवशेष मिला है। ये डायनासोर सात करोड़ साल पहले अर्जेंटीना की धरती पर राज करता था। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जर्मनी की राजधानी बर्लिन पहुंचे। इस दौरान होटल एडलॉन केम्पिस्की में उन्होंने भारतीय समुदाय के लोगों से मुलाकात की। उन्होंने एक बच्चे से गाना भी सुना। पीएम से मिलते हुए कुछ लोगों ने भारत माता की जय के नारे भी लगाए। बर्लिन में मोदी का स्वागत करने एक बच्ची मान्या मिश्रा भी पहुंची। बच्ची ने बताया कि मोदी जी से मिलकर बहुत अच्छा लगा। मैंने उन्हें कहा कि मुझे गर्व है कि आप हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं। मैंने उन्हें अपनी पेंटिंग दिखाई। उन्होंने इस पर अपना ऑटोग्राफ भी दिया। वहीं भारतीय मूल के गौरांग कुटेजा ने कहा कि हम प्रधानमंत्री मोदी की एक झलक पाने के लिए उत्साहित थे। हम 400 किलोमीटर की दूरी तय करके बर्लिन आए। प्रधानमंत्री मोदी ने भारतीय मूल के सभी लोगों का सम्मानपूर्वक अभिनंदन किया। जर्मन चांसलर ओलाफ स्कोल्ज के साथ छठे Bharat Germany inter governmental consultation में शामिल होने के बाद मोदी फिर शाम को बर्लिन में भारतीय समुदाय को संबोधित करेंगे। इसके बाद इंडो नॉर्डिक सम्मेलन में हिस्सा लेंगे और फिर डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन में भी भारतीयों को संबोधित करेंगे। सबसे आखिर में प्रधानमंत्री मोदी पेरिस में फ्रांसीसी राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रों से मुलाकात करेंगे। इस साल उनका ये पहला विदेशी दौरा है। वो दो से चार मई की अपनी इस यात्रा में तीन यूरोपीय देश जर्मनी, डेनमार्क और फ्रांस जाएंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने बर्लिन पहुंचते ही ट्वीट किया कि भारत और जर्मनी की दोस्ती को ये पड़ाव और बढ़ावा देगा। राफेल नडाल और नोवाक जोकोविच ने यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के कारण इस साल के विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट में रूस और बेलारूस के खिलाड़ियों को खेलने से रोकने के फैसले की आलोचना की है। टेनिस के इन दोनों दिग्गज खिलाड़ियों ने कहा कि विंबलडन ने सही फैसला नहीं किया। नडाल और जोकोविच दोनों मैड्रिड ओपन में खेलने की तैयारी कर रहे हैं। रिकॉर्ड इक्कीस बार के ग्रैंड स्लैम विजेता नडाल ने कहा कि मुझे लगता है कि ये रूस के मेरे टेनिस साथियों के साथ बहुत गलत हो रहा है। युद्ध में अभी जो कुछ हो रहा है वो उनकी गलती नहीं है। विंबलडन ने खुद ही अपना फैसला लिया है। सरकार ने उन्हें ऐसा करने के लिए मजबूर नहीं किया। एटीपी और डब्ल्यूटीए टेनिस टूर ने भी ऑल इंग्लैंड क्लब के फैसले की आलोचना की है। विंबलडन सत्ताईस जून से शुरू हो रहा है। विंबलडन के प्रतिबंध के कारण जिन प्रमुख खिलाड़ियों पर असर पड़ेगा उनमें मौजूदा US Open champion Daniil Medvedev, Andrey Rublev और फ्रेंच ओपन उपविजेता अनास्तासिया पावलुचेनकोवा शामिल हैं। ये सभी खिलाड़ी रूस के हैं। इसके अलावा बेलारूस की विक्टोरिया आंजारेका भी विंबलडन में भाग नहीं ले पाएगी। बेलारूस ने यूक्रेन पर रूसी हमले का समर्थन किया है। जोकोविच ने इन खिलाड़ियों की स्थिति की तुलना जनवरी में उस स्थिति से की जब वो ऑस्ट्रेलियाई ओपन में भाग नहीं ले पाए थे। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन नहीं लगवाने के कारण तब उन्हें ऑस्ट्रेलिया से डिपोर्ट कर दिया गया था। जोकोविच ने कहा कि मुझे लगता है कि ये उचित नहीं है, ये सही नहीं है।
यूक्रेन में जंग लड़ रही रूसी सेना को अब तक भारी नुकसान उठाना पड़ा है। रूस के न सिर्फ हजारों सैनिक बल्कि सैकड़ों अधिकारी मारे जा चुके हैं, बल्कि इससे भी अधिक सैनिक बुरी तरह घायल हुए हैं और उपचार ले रहे हैं। कई लोगों के अंग भंग हो चुके हैं। अब दावा किया जा रहा है कि युद्ध में पुतिन के टॉप कमांडर घायल हो गए हैं और उन्हें जंग के मैदान से बाहर ले जाया गया है। रूसी जनरल स्टाफ के प्रमुख वालेरी गोरासिमोव को पुतिन ने खासतौर पर डोनबास और पूर्वी क्षेत्र में युद्ध की कमान अपने हाथ में लेने के लिए यूक्रेन भेजा था। कुछ अपुष्ट रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि छियासठ वर्षीय गोरासिमोव यूक्रेन के खार्किव क्षेत्र के इज्यूम शहर में घायल हुए। वो सबसे भीषण लड़ाई का केंद्र है। गोरासिमोव के दाएं पैर का ऊपरी हिस्सा एक धमाके में घायल हुआ है, हालांकि उनकी हड्डी फ्रैक्चर नहीं हुई है। घाव से धातु के टुकड़े निकल गए और जिससे वो अब खतरे से बाहर है। यूक्रेनी सरकार के अधिकारी ने दावा किया कि इज्यूम पर हमला उस जगह पर हुआ जहां गोरासिमोव मौजूद थे। दावा किया जा रहा है कि उनके दल के तीन सैनिक मारे गए हैं और सेना प्रमुख को वहां से निकाल लिया गया है। एजेंट स्टवो मीडिया आउटलेट की खबर के अनुसार उन्हें तत्काल एक सैन्य हेलीकॉप्टर से युद्ध क्षेत्र पश्चिमी रूस के बेलगोरोड पहुंचाया गया है। दूसरी खबरों के मुताबिक इसी इलाके में रूस के नवे general major general Andrei Simonov मारे गए थे। सूत्रों का मानना है कि रूसी सैनिकों के लिए विषम परिस्थिति है, युद्ध छोड़कर नहीं जा सकते और युद्ध में अधूरे मन से नहीं लड़ सकते। लड़ाई लंबी होने के कारण वे थके हारे स्थिति में हैं। चीन की राजधानी बीजिंग में अब कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट ने कहर मचाना शुरू कर दिया है। चीन ने कोरोना के प्रसार को रोकने के लिए अपनी जीरो कोविड नीति के तहत बेहद सख्त प्रतिबंध लगा दिया है। बीजिंग में सभी रेस्तरां के अंदर खाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। यही नहीं, सभी नागरिकों को निर्देश दिया गया है कि उन्हें सार्वजनिक स्थानों में प्रवेश के लिए कोरोना नेगेटिव टेस्ट की रिपोर्ट दिखानी होगी। चीन ने ये प्रतिबंध ऐसे समय पर लगाया है जब देश में अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस पर शनिवार को पांच दिन की छुट्टियां शुरू हुई। इसी बीच शंघाई शहर में क्वारंटाइन इलाके से बाहर लगातार दूसरे दिन कोई मामला नहीं आने पर करीब दो दशमलव पाँच करोड़ लोगों को प्रकाश और हवा लेने के लिए घर से बाहर आने की अनुमति दे दी है। शंघाई में कोरोना महामारी मार्च महीने में फैलना शुरू हुई थी। ये साल दो हज़ार बीस में वुहान महामारी के बाद सबसे बड़ा कोरोना महामारी प्रकोप था। शंघाई शहर में हजारों की तादाद में लोग कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए थे। चीन ने शंघाई में कोरोना के प्रसार को रोकने के लिए क्रूर लॉकडाउन लगा दिया, जिससे स्थानीय लोग बुरी तरह से भड़क गए थे। बीजिंग और शंघाई में कोरोना वायरस के प्रसार के बीच चीन सरकार की जीरो कोविड नीति की परीक्षा की घड़ी शुरू हो गई है, वो भी तब जब चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के तीसरे कार्यकाल के लिए इस साल अनुमति दिया जाना है। लैटिन अमेरिका देश अर्जेंटीना में दुनिया के सबसे बड़ा रैप्टर डायनासोर का अवशेष मिला है। ये डायनासोर सात करोड़ साल पहले अर्जेंटीना की धरती पर राज करता था। रैप्टर के नुकीले नाखून और जबरदस्त फुर्ती इसे दुनिया के सबसे खतरनाक डायनासोर में शामिल कराते थे। विशेषज्ञों का मानना है कि ये अब तक मिले मेगा रैप्टर में सबसे बड़ा है। इसकी हड्डियां राजधानी ब्यूनस आयर्स से दो हज़ार छह सौ अट्ठानवे किलोमीटर की दूरी पर स्थित एल कालाफेट में मिली है। हड्डियों के विश्लेषण से पता चला है कि ये मेगारैप्टर 30 से 33 फुट लंबा था और वजन करीब 5 टन था, जो गेंडे के वजन से दो गुना था। इसका विशाल मेरुदंड था जो मांसपेशी, नसों और अस्थि बंधन से जुड़ा हुआ था। इसकी वजह से वो विशाल डायनासोर सीधे खड़ा हो जाता था और अपने पैरों को चलते समय या दौड़ते समय समेट लेता था। इसकी लंबी पूंछ होती थी और दो पैर होते थे। इनका नाखून काफी विशाल होता था और इस विशालकाय जीवन का मुख्य हथियार होता था। साल उन्नीस सौ छियानवे में सबसे पहले मेगारैप्टर की खोज अर्जेंटीना के न्यू क्वीन में हुई थी। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया, जापान और थाईलैंड में मेगारैप्टर के कई अवशेष मिले। विशेषज्ञों के मुताबिक एल कालाफेट में मिला डायनासोर इस प्रजाति के विलुप्त होने से ठीक पहले सबसे विशाल डायनासोर में से एक था। उस समय पर यह इलाका बहुत गर्म हुआ करता था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।